हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा काम के tips and tricks. जैसे कि आगे सर्दी आने वाली है तो ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। सर्दी से पहले ही आपको इन्हें जान लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए फिर टिप्स शुरू करते हैं। मेरी सबसे पहली टिप है इस तरह से सिलाइयों को लेकर। जैसे कि आगे सर्दी आने वाली है तो बहुत सारे लोग इन सिलाइयों का यूज़ करते हैं स्वेटर वगैरह बुनने के लिए। तो क्या होता है कि जब भी हम स्वेटर या फिर कोटी इस तरह से बुनते हैं तो इसकी ये जो आगे की सिलाई है ये हमारी उंगली में चुभती है, जिसकी वजह से हमारी उंगली में दर्द भी करने लगता है। तो इसके लिए मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा छोटी सी यूज़फुल टिप लेकर आई हूँ। तो आपको क्या करना है कि इस तरह से नेल पेंट ले लेनी है, ट्रांसपेरेंट नेल पेंट ले लेनी है। तो यहाँ पर तो मैंने दूसरी ही नेल पेंट ले ली है। इस नेल पेंट को आपको अपनी सिलाइयों की आगे वाली नोक पर लगा देना है। इससे क्या होगा कि आपकी जब भी आप बुनाई करेंगे तो इनकी नोक जो है वो आपकी उंगलियों में बिल्कुल भी नहीं चुभेगी, जिससे उंगलियों में दर्द भी नहीं होगा। इस तरह से नेल पेंट लगाकर रख दें और इसे आप सूखने दें। उसके बाद में आप आसानी से इसका यूज कर सकते हैं। तो I hope कि टिप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। मेरी अगली टिप है इस तरह से बुक्स को लेकर। क्या आपके घर में भी इस तरह से बुक्स पड़ी हुई है पुरानी जिसका आप यूज़ नहीं कर सकते हैं? बुक्स को कभी भी हमें फेंकना नहीं चाहिए, तो इसका मैं आपको बहुत ही बढ़िया यूज़ बताने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है कि इस तरह से तीन बुक्स ले लेनी है और फिर आप इन पर एक रबड़ बैंड ले लें और रबड़ बैंड को इस तरह से बुक्स पर चढ़ा दें। उसके बाद में हम इसे इस तरह से सेट कर देंगे रबड़ बैंड को बीच में, और फिर हम इसे इस तरह से अपने किचन में एक कॉर्नर में रख सकते हैं। उसके बाद में इसका हम यूज करेंगे चाकू रखने के लिए। जी हाँ, आप यहाँ पर इसमें चाकू आसानी से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इससे क्या होगा, चाकू रखने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे चाहे आप इसमें अपने चाकू ऑर्गेनाइज करके रख सकती हैं अगर आपके घर में चाकू ऑर्गेनाइजर नहीं है। I hope कि ये भी टिप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो चलती है हमारी नेक्स्ट टिप के लिए। तो मेरी अगली टिप भी बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। आपको क्या करना है कि इस तरह से चार पांच पेपर ले लेने हैं और इन पेपरों को आपको इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद में आप इस पर इस तरह से पंच लगा दें। अगर आप पंच लगाना नहीं चाहते हैं, अवेलेबल नहीं है, तो आप इसमें क्या करें, टेप लगा दें या फिर गम से इस तरह से इनको ज्वाइन करना है। इस तरह से इनके जो रोल हैं वो हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं, बस इतने इतने बड़े। तो इसी तरह से हम बाकी पेपरों के भी जो है वो हम रोल बना लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे रोल जो है वो मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अभी हम इनका यूज़ कैसे करने वाले हैं वो मैं अभी आपको बताती हूँ। इस तरह से एक खाली बॉक्स लेना है। ये मैंने कुछ सामान अमेजोन से मंगवाया था, उसका बॉक्स मेरे पास खाली पड़ा हुआ था। उसमें आपको सारे जो ये रोल हैं वो आपको सेट कर देने हैं। उसके बाद में इसका यूज हम करेंगे जैसे चार्जर की लिड हो गई या फिर किसी भी चीज़ की लिड्स इस तरह से रखने के लिए। इससे क्या होगा कि अगर हम डायरेक्ट लिड्स अपनी खाली बॉक्स में रखते हैं तो लिड्स जो है आपस में मिक्स हो जाती हैं, जिससे उलझाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इस तरह से इन रोल्स में हम अलग अलग लिड्स को ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इससे हमारी लिड्स जो है ऑर्गेनाइज भी हो जाएंगी और ये आपस में मिक्स भी नहीं होगी। आप चाहें तो इन रोल्स को काफ़ी अच्छी तरह से गम से नीचे की तरफ भी चिपका दें ताकि ये बिल्कुल भी हिले नहीं। तो आई होप कि ये भी टिप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मेरी नेक्स्ट और लास्ट टिप होने वाली है बहुत ही ज़्यादा कमाल की। मेरी लास्ट टिप है बैलून को लेकर। क्या होता है कि जब भी हमें बर्थडे या फिर कहीं भी डेकोरेशन किसी भी फंक्शन पर करनी पड़ती है तो हमें बैलून फैलाने के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, हमारा मुंह भी थक जाता है इतने सारे बैलून फुलाने के लिए, या फिर जो पंप आता है वो भी कॉस्टली आता है। तो मैं आपको zero cost में बैलून फुलाने वाला पंप घर पर ही बनाकर बताने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है कि इस तरह से एक बोतल ले लेनी है कोल्ड ड्रिंक की और इसमें आपको होल कर लेनी है। इस तरह से एक होल मैंने बोतल में कर लिया, एक होल आपको इस तरह से ढक्कन में कर लेना है। उसके बाद में एक बैलून को आपको कट कर लेना है और इस बैलून का एक छोटा सा पीस जो है वो आपको कट कर लेना है। और फिर आपको क्या करना है कि इस बैलून के पीस को टेप की मदद से यहाँ जहाँ हमने ढक्कन पर होल किया है वहाँ आपको इसे लगाना है। इस तरह से मैं इस पर टेप लगा रही हूँ, साइडों से इसे बिल्कुल लॉक कर देना है। जहाँ पर होल है वहाँ से हमें इसको खुला रहने देना है और साइड्स में आपको इस तरह से टेप लगा देनी है। तो यहाँ पर चारों साइडों में इस पर मैंने टेप लगा दी है। उसके बाद में इस ढक्कन को आपको बोतल पर लगा देना है और फिर आपको क्या करना है कि टेप ले लेनी है काफ़ी सारी और इस टेप को दोबारा से इस तरह से ढक्कन के नीचे की साइड पर इस तरह से लगा देना है। दोनों चीज़ों को लॉक कर देना है, बिल्कुल भी एयर नहीं आनी चाहिए। उसके बाद में आप जिस भी बैलून को फुलाना चाहते हैं वो बैलून ले लें। तो रेड वाला बैलून जो था वो लीकेज था तो मैंने ग्रीन बैलून ले लिया है। और फिर आप इस बैलून को फुलाइए। पीछे से आपको क्या करना है कि बोतल को दबाते जाना है और आगे जो है इस तरह से देखिए बैलून में जो है हवा भरती जाएगी। इस तरह से आपको बोतल को दबाते जाना है। तो यहाँ पर मैंने आगे से पकड़ लिया ताकि हवा बिल्कुल भी ना निकले। इस तरह से आपको बोतल को दबाते जाना है। तो ये हमारा बिना पैसे खर्च किए बैलून फुलाने वाला पंप जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो I hope कि ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बाय बाय गाइज, मिलती है नई टिप्स के साथ।